आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, मैं अभिषेक दुबे MNS news के 10 की दस्तक में आपका स्वागत करता हूं। आइए देखते हैं 10 की दस्तक। पैसा वह एक ऐसा चीज है जो अच्छे से अच्छे रिश्ते, अच्छे से अच्छे भाईचारा को खत्म कर देता है। पैसा एक ऐसा बहुमूल्य चीज है जो हर किसी को हर किसी के सामने झुका देता है। ऐसे ही मैं एक घटना मध्य प्रदेश के उज्जैन की घटना आप सभी को बता रहा हूँ। उज्जैन ब्याज पर पैसे वापस ना करने पड़े, इसके लिए माँ, बेटे और पोते को कर दी हत्या। लोग आजकल पैसे के लिए कुछ भी कर बैठते हैं। मैं आपको यह घटना बता रहा हूँ मध्य प्रदेश के उज्जैन के तीसरे हत्याकांड का, जिसमें पुलिसों ने पर्दाफाश किया। इसमें पुलिस ने 2 आरोपियों को पकड़ लिया। दोनों आरोपियों को पुलिस रिमांड में रखी हुई है और कार्रवाई चालू है। उन्होंने जो गाड़ी और जो सामान उपयोग किया था वो भी पकड़े गए हैं। उज्जैन एसपी का कहना है कि आरोपियों को जल्द से जल्द सजा दिलाई जाएगी। 4.5 लाख रुपए के लिए 3 लोगों की हत्या की गई, मां की, बेटे की और पोते की।
मध्य प्रदेश के उज्जैन में तेरे हत्याकांड का पर्दाफाश हो गया। इसमें पुलिस ने दो आरोपियों को पकड़ लिया। दोनों आरोपी पुलिस रिमांड में है। रिमांड के दौरान उनसे पूछताछ की जा रही है। घटना में प्रयुक्त वाहन भी पुलिस ने जब्त कर लिया है। उज्जैन एसपी ने कहा कि आरोपियों को जल्द से जल्द सजा दिलाने का प्रयास किया जाएगा। उधारी के लगभग 4.5 लाख रुपए न देने पड़े, इसलिए आरोपियों ने इस हत्याकांड को अंजाम दिया। जानकारी के अनुसार उज्जैन में 12 अप्रैल को ग्राम गुरावता थाना इंगोरिया के अंतर्गत चंबल नदी के किनारे दो अज्ञात व्यक्तियों की लाश मिले थे। दोनों की गर्दन पर धारदार हथियार से हमले के निशान थे। जब पुलिस पहचान करके वहां पहुंची तो उन दोनों की 80 वर्षीय मां भी मृत हालत में मिली। मां का शव बेड में एक बॉक्स के अंदर मिला था। इस घटना को लेकर पुलिस अधीक्षक सत्येंद्र कुमार शुक्ला ने अज्ञात लेते हुए जांच के लिए एसआईटी गठित की है। टीमों ने घटनास्थल का निरीक्षण किया और साक्ष्य एकत्रित किए। उधारी को लेकर आरोपियों के साथ हुआ था विवाद। उज्जैन के एसपी सत्येंद्र कुमार शुक्ला ने कहा कि जांच में सामने आया कि मृतक राजेश्वर पार्थ छोटे व्यापारी व ठेला लगाने वाले को ब्याज पर पैसे देने का कार्य करते थे। पुलिस ने मृतक को जानने वाले तमाम व्यापारियों से पूछताछ की, जिसमें यह बात सामने आई कि आरोपी ने मृतक राजेश से पैसे उधार लिए थे, इसके बदले में ब्लैक चेक दिया था। इसी उधारी को चुकाने के लिए उनके बीच विवाद भी हुआ था, जिसके चलते इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया था। फिलहाल दोनों आरोपियों को पकड़ लिया गया है, उनसे पूछताछ की जा रही है। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि जल्द से जल्द आरोपियों को सजा दिलाने का प्रयास किया जाएगा।
जानकारी के अनुसार उज्जैन में 12 अप्रैल को ग्राम गुरुवाटा थाना इगोरिया के अंतर्गत चंबल नदी के किनारे दो अज्ञात व्यक्तियों के शव मिले थे। दोनों की गर्दन पर धारदार हथियार से हमले के निशान थे। जब पुलिस पहचान करके वहां पहुंची, उन दोनों के 80 वर्षीय मां भी मृतक हालत में मिली। मां का शव बेड में एक बक्से के अंदर मिला। इस घटना को लेकर पुलिस अधीक्षक सत्येंद्र कुमार शुक्ला ने संज्ञान लेते हुए जांच किए एसआईटी टीम गठित की है। टीम ने घटनास्थल का निरीक्षण और वहां से सब सबूत एकत्रित किए। उधारी को लेकर आरोपियों के साथ हुआ था विवाद। उज्जैन के एसपी सत्येंद्र शुक्ला ने कहा कि जांच में सामने आया है कि मृतक राजेश व पार्थ छोटे व्यापारियों को ठेला लगाने के लिए ब्याज में पैसे दिया करते थे। पुलिस ने मृतकों को जानने वाले तमाम उनके रिश्तेदारों, व्यापारियों और उनके आस पड़ोस के लोगों से पूछताछ की, जिससे यह पता चला कि वह लोग सभी को ब्याज में पैसे देते थे। बात सामने आई कि आरोपियों ने मृतक राजेश से पैसे उधार लिए थे और पैसे लौटाने ना पड़े उस वजह से उन लोगों की हत्या कर दी और उन लोगों उसने अपराधियों ने पैसे के बदले उन्हें ब्लैंक चेक दिया था। उन्हें यह भी डर था कि कहीं कुछ हो ना जाए, इस वजह से उन लोगों ने उन तीनों माँ बेटे और पोते की हत्या कर दी। इसी उधारी को चुकाने के लिए उनके बीच विवाद भी हुआ, जिसके चलते इस हत्या को अंजाम दिया गया था। फिलहाल दोनों आरोपियों पुलिस की गिरफ्त में है, उनसे पूछताछ की जा रही है। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि जल्द से जल्द अपराधियों को सजा दिलाने का प्रयास किया जाएगा। दर्शकों, हमें इससे यही सीख मिलती है कि पैसे के सामने हर रिश्ता, हर नाता, हर बंधुत्व सब कमजोर पड़ जाते हैं। पैसे से बढ़कर इस समाज, इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता। इसीलिए आप किसी को भी पैसे दे या कुछ भी दे, उससे पहले 10 बार सोच ले। मैं अभिषेक दुबे यहीं पे आज की इस शो को समाप्त करता हूं। देखते रहिए 10 की दस्तक, क्योंकि सच जरूरी है।